तीन भुवन में सार वीतराग विज्ञानता। शिव स्वरूप शिवकार नमहु त्रियोग संहार के।
वीतराग विज्ञान अर्थात विकार रहित ज्ञान स्वभाव सारभूत है। वो मंगल स्वरूप है और मंगलकारी है। मैं उसे मन, वचन, काय इन तीनों योगों को वश में करके नमस्कार करता हूं।
छहढाला परम मांगलिक ग्रंथ है, पंडित दौलत राम जी द्वारा लिखा गया है। छह ढाल है इसमें। दूसरी ढाल जिसमें अपन तेरहवा नंबर का छंद देख रहे थे और बताया जा रहा था कि ऐसा श्रुत का अभ्यास नहीं करना है जिसमें मिथ्या बातें भरी हों। हम लोग क्या करते हैं, किसी की भी कुछ कहने पर उसे स्वीकार कर लेते हैं। वो झूठा कह रहा है, गलत बता रहा है, फिर भी उसको स्वीकार कर लेते हैं। इसी को गृहीत मिथ्या ज्ञान कहते हैं। गृहीत मिथ्या ज्ञान हमारे पास कब आ जाता है पता भी नहीं चलता है। जैसे मैंने कल आपको बताया था, कोई कुछ कह दे, जैसे कह दे भैया कि पुरुषार्थ के से जीवन सार्थक होता है, ठीक है, एक पक्ष पुरुषार्थ का सही है, लेकिन सर्वथा पुरुषार्थ नहीं, सर्वथा भाग्यवादी नहीं, सर्वथा कालवादी नहीं, सर्वथा नियतिवादी नहीं, सर्वथा स्वभाववादी नहीं। ये सब सापेक्षित हैं। सापेक्ष से देखेंगे तो सही है, इसी को अनेकांतवाद कहते हैं। तो महावीर ने सबको सापेक्ष से लिया, तो सापेक्ष से लेने से वो अनेकांतवाद हो गए और सम्यक हो गए। और निरपेक्ष अपेक्षा से रहित लेने पर एक ही पक्ष को सहसा स्वीकार कर लेना, सर्वथा स्वीकार कर लेना, वो जो हो गया वो एकांत हो गया। तो ऐसे एकांत बातें को जो ग्रहण कर लेते हैं, गृहीत ग्रहण कर लेते हैं, उसे मिथ्या ज्ञान कहते हैं। ऐसा छंद कहा था। आइए एक बार पुनः आज तेरहवां नंबर का जो छंद है सबसे पहले सुनते हैं।
एकांतवाद दूषित समस्त विषयादिक पोषक अप्रशस्त कपिलादि रचित श्रुत को अभ्यास सो कुबोध बहुदेन त्रास।
बहुत सुंदर छंद यहाँ पर सुना। एकांतवाद दूषित समस्त विषयादिक पोषक आप्रशस्त, कपिलादि रचित सुत को अभ्यास, सो है कुबोध बहुदेन त्रास। छंद है। इसमें कहा है कि कौन सा श्रुत का अभ्यास जिसमें एकांतवाद से दूषित हो, जिसमें एक पक्ष की बात लिखी हो, जैसा कहा हुआ वस्तु नित्य ही है ऐसा लिखा हो, अथवा जिसमें लिखा हो वस्तु अनित्य ही है ऐसा लिखा हो, एक धर्म को ही जो सर्व एक अंश को सर्व अंश ही मान ले उसे एकांतवाद कहते हैं। और ऐसे एकांतवाद से कोई शास्त्र, कोई आगम, कोई श्रुत दूषित हो तो वह मिथ्या शास्त्र कहलाते हैं, उसी को ही स्वीकार करना मिथ्या ज्ञान कहलाता है। और ऐसे शास्त्र जिसमें हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील और परिग्रह को इकट्ठा करने का भाव बताया हो, मतलब विषयादिक पोषक अप्रशस्त, जो विषय आदि हैं उनको पोषक करने वाला हो, और अप्रशस्त हो, जो प्रशस्त नहीं हो, जो सही ना हो, ऐसा अप्रशस्त कपिलादि रचित सुत को अभ्यास। कपिल एक ऋषि हुए हैं, उनके द्वारा या उनकी परंपरा में यह लिखा गया हो, वे सारे के सारे श्रुत अभ्यास जो हैं सो हैं कुबोध। वो क्या है? कुबोध हैं, मतलब मिथ्या ज्ञान है। और ऐसे मिथ्या ज्ञान को जो धारण करता है, धारणा में ले आता है, अपने जीवन में ले आता है, देन बहु त्रास, वो बहुत दुखों को देते हैं। इसका अर्थ देखिए क्या लिखा है यहाँ पर, गृहीत मिथ्या ज्ञान कैसा है? पहला तो एकांतवाद से दूषित है, दूसरा पांच इंद्रियों के विषयों की पुष्टि करने वाले हैं, तीसरा जो कपिल आदि जो हैं उनसे ये रचा गया है, मतलब जो रागी द्वेषी जो कुमति वाले हैं के द्वारा रचे हुए हैं। चौथा समस्त मिथ्या शास्त्रों को पढ़ना, पढ़ाना, सुनना और सुनाना, ये सब की सब जो है गृहीत मिथ्यात ज्ञान कहलाता है। ये चार बातें यहाँ पर कहीं गृहीत मिथ्यान की। एकांतवाद से दूषित होने वाली बात कही गई, और जो हमारी इंद्रियों को पुष्ट करने वाली बात है उसकी बात यहाँ पर कही गई। और तीसरी बात जो कही गई है वह जो रागी द्वेषी हैं, ऐसे कुमति वाले हैं, उनके द्वारा जो ये रचे गए हैं, लिखे गए हैं, वो शास्त्र, और इन्हीं शास्त्रों का सुनना, सुनाना, अभ्यास करना, पढ़ना, पढ़ाना, बांटना, वितरण करना, छपाना, लिखवाना, ये सब क्या है? ये गृहीत मिथ्या ज्ञान है। ऐसे गृहीत मिथ्या ज्ञान आदि से हमें बचना चाहिए। और भी कुछ यहाँ लिखा देखिए, एकांतवादी कुशास्त्र किसे कहते हैं? वस्तु के एक ही धर्म को मानना एकांतवाद कहलाता है। ये बताते हैं जगत में सर्वथा नित्य, एक, अद्वैत और सर्वव्यापक ब्रह्म मात्र वस्तु है, अन्य कोई पदार्थ नहीं है। वस्तु को सर्वथा क्षणिक अनित्य बतलाएं। गुण गुणी सर्वथा भिन्न है, किसी गुण के संयोग से वस्तु है। जगत का कोई कर्ता हर्ता या नियंता है, ऐसी बातें करते हैं एकांतवादी। आपको बात समझ में आई जो लिखा यहाँ पर? एकांतवाद लोग जो, जो होते हैं वो एक ब्रह्म मात्र को मानते हैं। वो ब्रह्म मात्र ही एक पदार्थ है, अन्य पदार्थ संसार में कुछ भी नहीं है। जितने भी संसार में तुमको परमाणु दिख रहे हैं, जितने पशु दिख रहे हैं, जितने जीव दिख रहे हैं, वो सब उसी के अंश है। एकमात्र ब्रह्म है और संसार में कुछ भी नहीं है। वो नित्य है, वो एक है, वो अद्वैत है, वो सर्वव्यापक है, सर्वव्यापक है। इस प्रकार से एक ब्रह्म मात्र को मानने वाला जो सिद्धांत है वो भी जो है मिथ्या है। और वस्तु को सर्वथा क्षणिक मानने वाला, वस्तु को सर्वथा क्षणिक बतलाने वाले, ऐसा भी एक मत है जो बोलता है सब कुछ नित्य है, सब कुछ बदल गया, जो मैं था वो मैं नहीं रहा, जो तुम थे वो तुम नहीं रहे। भाई एक समय की पर्याय को तो जैन दर्शन भी मानता है, लेकिन स्थूल पर्याय को भी जैन दर्शन मानता है कि हम यदि मैं, मैं नहीं रहा तो फिर मेरी स्मृति भी मेरी नहीं रही, फिर तुम्हारी स्मृति तुम्हारी नहीं रही, तो सब कुछ भूल जाना चाहिए। लेकिन हमको सौ साल का भी याद है, पचास साल का भी याद है, पुराना भी याद है, और ग्रंथ लिख रहे हैं तो किसके बल से लिख रहे हैं? स्मृति के बल से तो लिख रहे हैं। तो अनित्य कहाँ हुआ? अनित्य कहाँ हुआ? तो सर्वथा अनित्य नहीं हो सकता है। और जो गुण और गुणी को भिन्न करते हैं, बोले आत्मा अलग है और आत्मा का ज्ञान गुण जो है बिल्कुल अलग है, वो भिन्न हो सकता है, वो अलग हो सकता है। जबकि कोई भी द्रव्य जो है वो अपने गुण से अलग नहीं हो सकता है। गुण और गुणी अलग कैसे हो सकते हैं? गुण का आधार क्या है? गुणी है। आत्मा जो है ज्ञान का आधार है, वो आत्मा और ज्ञान अलग नहीं हो सकते हैं। स्पर्श रस गंध वर्ण जो हैं वो पुद्गल से भिन्न नहीं हो सकते हैं। क्या अग्नि और अग्नि की जो दाहकता है वो अलग हो सकती है क्या? उष्णता अलग हो सकती है क्या? क्या जल और जल की शीतलता उससे भिन्न हो सकती है, अलग हो सकती है क्या? नहीं हो सकती है। तो वो कहते हैं गुण गुणी भिन्न है, किसी गुण के संयोग से वस्तु है, वो गुणों के संयोग से वस्तु है। गुण रहेंगे तो वस्तु रहेगी और गुण का अभाव होगा तो वस्तु का अभाव होगा। ऐसा संसार में कभी हो नहीं सकता है, क्योंकि वस्तु का अभाव हो गया तो संसार का अभाव, फिर रह क्या गया संसार में? जबकि संसार कैसा है? अनादि अनंत है। लोगो अकटमो खलु, जो लोक है वो अकृत्रिम हैं, इसे किसी ने बनाया नहीं है, वो ना ही कोई इसे मिटाने वाला है। ये स्वमेव ही अपने उत्पाद व ध्रुव से टिका हुआ है। और क्या कहते हैं कि जगत का कोई कर्ता हरता है, ये भी मिथ्या ज्ञान है। जगत का कौन कर्ता हो सकता है, कौन हरता हो सकता है? मतलब बनाने वाला हो जगत को और मिटाने वाला जगत को। तो ऐसा मान, मानना कि परमात्मा बनाएगा और परमात्मा ही मिटाएगा, तो ये कैसा परमात्मा है कि जो बनाता भी है और मिटाता भी है। फिर बनाया है तो फिर अच्छा क्यों नहीं बनाया, सब कुछ अच्छे अच्छा बना लेते। किसी को गरीब क्यों बनाया, किसी को दुखी क्यों बनाया, किसी को जो है रोगी क्यों बनाया, किसी को बहुत जो है विचित्र आदमी क्यों बनाया, विचित्र पशु पक्षी क्यों बनाए, सबको एक सा बना देता, बढ़िया सब खुश रहते। तो भैया ये सब फालतू की बातें हैं, इनमें कोई तथ्य नहीं है। तो जगत का कोई कर्ता धर्ता नहीं है। सभी जो जीव जंतु आदि हैं अपने ही कर्म के कारण परिणमन करते हैं और उस रूप रूप को धारण करते हैं। सब कुछ जो है जनरेट, ऑपरेट और डिस्ट्रॉय जो है वो सब अपनी द्रव्य अपनी योग्यता रखते हैं। द्रव्य की अपनी योग्यता है, एक दूसरे को निमित्त तो मिल सकते हैं। काल द्रव्य सभी द्रव्यों के परिणमन में कारण बनता है। मैं आपको पढ़ाने में कारण बन रहा हूँ तो आप ज्ञान रूप परिणत हो रहे हैं, ठीक है ना। तो एक दूसरे के निमित्त तो बन सकते हैं, लेकिन मैं आपको ज्ञानी नहीं बना सकता है। ज्ञान देने में निमित्त बन सकता हूँ पर ज्ञानी नहीं बना सकता हूँ। ज्ञान रूप परिणमन करना आपका काम है और ज्ञान रूप परिणमन करेंगे तो आप ज्ञानी बन जाएंगे। तो जगत में यही होता है, हर द्रव्य जो है अपने ही कारण से क्या होती है, परिणमन होती है। क्योंकि द्रव्य का स्वभाव ही है परिणमनशील होना, कूटस्थ होना द्रव्य का स्वभाव नहीं है, वो परिणमनशील है। जहाँ भी जैसी, चाहे स्थिर हो चाहे अस्थिर हो पदार्थ, वो सभी द्रव्य जो हैं, पदार्थ जो हैं परिणमनशील हैं, उत्पाद वय ध्रुव युक्त हैं। बनना, बिगड़ना और बने रहना ये वस्तु का क्या है, स्वभाव है। तो इस सृष्टि का, जगत का कर्ता कोई नहीं हो सकता है, ऐसे मानने में बहुत दुविधा है। पूछा जाएगा यदि सृष्टि नहीं रही तो आप कहाँ रहे, और फिर आपने कहाँ से बैठ कर के सृष्टि की रचना प्रारंभ की है, और फिर संसार में कोई वस्तु ही नहीं रही तो फिर वो वस्तु पैदा कहाँ से हो गई, ये भी हमें बताया जाए। कहीं से तो लाई गई होगी, कहीं से तो उठाया गया होगा, तो वस्तु ही नहीं थी तो फिर वहाँ से लाने की बात क्या हुई। तो इस प्रकार से सारी की सारी बात मिथ्या हो जाती है। हम दिमाग नहीं लगाते हैं, हम सोचते सब प्रभु की लीला है, उनकी प्रभु की लीला तो अपरंपार है, पत्ते पत्ते में बसे हुए हैं, कण कण में बसे हुए हैं, और वही हमारे कर्ता धर्ता हैं। हम तो कठपुतली हैं, हम तो पतंग हैं, डोर तो उनके हाथों में है, वो उठाएं, गिराएं, पटकें, गरीब अमीर बनाएं। भैया ये सब दलाली का काम बीच में क्यों?
इसकी आवश्यकता क्या है, किसकी ज़रूरत क्या है? जब मैं स्वयं ही अपनी शक्ति से परिणमन कर सकता हूँ, अपने भाग और पुरुषार्थ से अपना जीवन जी सकता हूँ, तो फिर इस प्रकार का बीच में किसी को लाने की ज़रूरत क्या है? इस बात को जैन दर्शन स्वीकार नहीं करता है, तो वो कहते हैं जैन दर्शन जो है नास्तिकवादी है। भैया हम आस्तिकवादी हैं, नास्तिकवादी नहीं हैं। हम परम आस्तिकवादी हैं, क्योंकि हम वस्तु की व्यवस्था को स्वीकार करते हैं, हम द्रव्य के परिणमन को स्वीकार करते हैं, जगत का जो शाश्वत सत्य है उसको स्वीकार करते हैं हम। इसलिए हमें नास्तिक बोला जाता है क्योंकि हम परमात्मा का किसी वस्तु में परिणमन में कारण नहीं मानते हैं, इसलिए नास्तिक बोला जाता है। ये साइंस है, विज्ञान का ज़माना है, विज्ञान स्वयं बता देगा कि ब्रह्मांड को चलाने वाला कोई परमात्मा नहीं है। ये अपने किस कारण से चल रहा है वो बता देंगे आपको, किस गति से क्यों चल रहा है, इतना ही धीरे क्यों चलता है, इतना ही क्यों घूमता है। ये सारे के सारे कारण साइंस के पास हैं। साइंस ने सब कुछ नकार दिया है। साइंस कहता है कोई परमात्मा नहीं है, कोई ब्रह्मा नहीं है जो सूर्य चांद तारे आदि घुमा रहा हो या पृथ्वी घुमा रहा हो या कुछ भी एक्स वाई जेड, वो सब नकार दिया है। साइंस सत्य को स्वीकार करता है, साइंस जो है तुम्हारे बताए हुए बातों को स्वीकार नहीं करता है। और उन्होंने साइंस ने jain dharm को प्रूफ किया कि jain dharm द ग्रेट साइंस है। उसमें जो बातें लिखी हैं बिल्कुल स्पष्ट लिखी हुई हैं कि हर पदार्थ जो है अपने आप ही परिणमनशील होता है, अपनी योग्यता से परिणमनशील होता है। बाकी के पदार्थ जो हैं उसके परिणमन में निमित्त बनते हैं, पर पदार्थ अपनी योग्यता से परिणमन करता है। और भी बातें ध्यान में रखना है हमको कि इस प्रकार से एकांतवाद की ये बातें तो सैद्धांतिक रूप से हैं ही हैं, जो हमें मिथ्या जो गृहीत ज्ञान को प्राप्त करने में कारण बनती हैं, लेकिन और भी ऐसी चीज़ें हैं जिसके कारण हम गृहीत मिथ्या ज्ञान को प्राप्त कर लेते हैं, ग्रहण कर लेते हैं। जैसे पांच इंद्रिय विषयों की पुष्टि करने वाले कौन? उपन्यास। उपन्यास क्या हैं? शास्त्र थोड़ी हैं। उन उपन्यासों को पढ़ोगे तो आपके पांच इंद्रिय पुष्ट होंगे, उसमें लीलाएं की बात होंगी, अश्लीलता की बात होंगी, प्यार मोहब्बत की बात होंगी, भोगों की बात होंगी, संसार की बातें होंगी। कोई सा भी उपन्यास पढ़ लीजिए आप, उन उपन्यासों में मात्र किसी न किसी को इस प्रकार से विषय बना के लिखा जाता है जिससे तुम स्वयं उससे आसक्त हो जाते हो, तुम इतना जुड़ जाते हो उस उपन्यास से, संसार से जुड़ जाते हो कि अपनी जैसे रियल लाइफ देखने लग जाते हो। वो उपन्यास आदि पढ़ना, गृह शोभा पढ़ना, न्यूज़पेपर पढ़ना, ये सब की सब कैसे हैं? पांच इंद्रियों को पुष्ट करने वाली चीज़ें हैं।
ध्यान रखना, टीवी को भी देखना, टीवी में कौन सी बातें देखना जो पांच इंद्रियों को पुष्ट कर रही हों, तो वो टीवी भी देखना, वो ऐसा मोबाइल चलाना, ऐसा फेसबुक आदि देखना, वो जिसमें आपकी स्वयं की आसक्ति बढ़ रही हो, जो पांच इंद्रिय के विषय हैं वो पुष्ट हष्ट पुष्ट हो रहे हों, वो सबको जो ग्रहण किया जाता है उसे आप एक मत से स्वीकार कर लेते हो, वो सारा का सारा गृहीत मिथ्या ज्ञान कहलाता है। अर्थात ये कह सकते हैं गृहीत मिथ्या ज्ञान का पोषण करने वाला है। न्यूज़पेपर भी, टीवी भी, और इसी प्रकार से व्हाट्सएप, फेसबुक भी, जिसमें आपको धार्मिक चीज़ों को छोड़ करके जो सम्यक धर्म मार्ग है की बातें हैं उनको छोड़ करके जितनी मिथ्या बातें आ रही हैं और उसे आप सुनते हो और सुन करके ग्रहण करते हो, तो ये भी आपको गृहीत मिथ्या ज्ञान के कारण में कारण बनती हैं। इसलिए इनको भी आपको ऐसे उपन्यास, गृह शोभा, सरिता आदि ऐसी पत्र पत्रिकाएँ हैं उनको नहीं पढ़ना चाहिए और ना ही इस प्रकार के टीवी चैनल देखना चाहिए जिनसे आपको जो है संसार के सुख बढ़ाने में ही भाव बनता हो और लगता हो कि उसी से मुझे सुख मिलेगा, यदि ये नहीं होगा तो, तो इससे और आपका मिथ्या श्रद्धा और मिथ्या ज्ञान बढ़ता है। अब कोई पूछेगा कि ये टीवी आदि जो है कैसे हमारे जो मिथ्या ज्ञान में कारण है, तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है कैसे टीवी में बताया जाता है भगवान करता होता है, पुण्य से ही सुख होता है, परिग्रह होना ही अच्छा होता है, अनेक धर्मों के भगवानों की कथाएं आती हैं जिससे गृहीत मिथ्या ज्ञान का पोषण होता है। ये सब आप पढ़ते हो, देखते हो ना, पेपर में भी, उपन्यास में भी, टीवी में भी। तो इससे क्या है, आपको बताया जा रहा है, देखो भगवान, स्टोरियाँ बताई जा रही हैं, कार्टून्स के माध्यम से बताया जा रहा है, देखो भगवान ने क्या करा, चक्र घुमाया और सबको नष्ट कर दिया, संसार बना दिया, जादू मंत्र सब दिखाया जा रहा है। और ये करो वो करो, इससे तुम्हारा पुण्य बढ़ेगा, तुम पुण्य से तुम्हें मोक्ष की प्राप्ति होगी। परिग्रह होना अच्छी बात है, और संसार का परिग्रह के बारे में बताया जाता, आप ऐसा करो, ऐसा मकान बनाओ, ऐसा खाना बनाओ, ये, ये करो, ये करो, वो करो, ये सारी बातें चलती हैं संसार संबंधी। और अनेकों धर्मों की जो है काल्पनिक भगवानों की काल्पनिक कथाओं के बारे में बताया जाता है, जिसको तुम सुनते हो और उसे सही मान लेते हो। इन सब से जो है गृहीत मिथ्या ज्ञान पोषण होता है। इसलिए हम सब लोगों को ऐसी चीज़ों का त्याग कर देना चाहिए। सम्यक ज्ञान, सम्यक किताबें, सम्यक गुरु, सम्यक शास्त्रों को पढ़ो, जिससे हमें किसी प्रकार से गृहीत मिथ्या ज्ञान का दोष ना लगे। बस आज इतना ही। आइए समय हुआ, माँ jinvani की स्तुति करते हैं।
वाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक, सो वाणी मस्तक नमो।
सदा देत हूँ धोख, सदा देत हूँ धोख।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री खंडेलवाल दिगंबर jain मंदिर, राजा बाजार, कनॉट प्लेस, नई दिल्ली एवं श्री खंडेलवाल दिगंबर jain मंदिर, वैदवाड़ा, दिल्ली। श्री रमेश नथुजी बेराड, सौभाग्यकांक्षिणी विद्या रमेश राव बेराड, पुत्र श्री अजित रमेश राव बेराड, पुत्रवधु ऋतुजा अजित बेराड, कुमारी अनुजा बेराड, कुमारी आरोही बेराड, पुत्र श्री सुरेंद्र रमेश राव बेराड, योगिता सुरेंद्र बेराड, कुमारी विराग बेराड, कुमारी विधि बेराड, अमरावती, महाराष्ट्र।